नमस्कार, मेरा नाम है निखिल, आप देख रहे हैं News4Nation. क्या चिराग पासवान ने अपने चाचा पशुपति पारस को जमीनी हकीकत से रूबरू करवा दिया है? ऐसा हम इसलिए भी कह रहे हैं कि क्योंकि कल जब पशुपति पारस अपने संसदीय क्षेत्र हाजीपुर पहुंचे तो वहां की ग्रामीण महिलाओं ने उन पर कालिख फेंका, साथ ही साथ काले झंडे भी दिखाएं। क्या कुछ है मामला, विस्तार से बताते हैं आपको। लोक जनशक्ति पार्टी में चाचा भतीजे के बीच शुरू हुई लड़ाई लुटियंस दिल्ली से होते हुए अब bihar के हाजीपुर तक पहुंच गई है। चाचा पशुपति पारस और भतीजा चिराग पासवान में जनाधार बचाने को लेकर के जो संघर्ष चल रहा है वह काफी लंबा चलने वाला है। bihar की सड़कों पर दोनों गुटों अपना दमखम दिखाने में पूरी ताकत झोंक दी है। एक तरफ चिराग पासवान बीते एक महीने से bihar में आशीर्वाद यात्रा निकाल रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर पशुपति पारस मोदी मंत्रिमंडल में शामिल होने के बाद पहली बार bihar की यात्रा पर हैं। बीते दो दिनों से पशुपति पारस अपने संसदीय क्षेत्र हाजीपुर में आभार यात्रा के जरिए लोगों का आभार व्यक्त कर रहे हैं। इस दौरान पारस को अपनी जमीनी हकीकत का भी पता चल गया। चिराग पासवान के समर्थकों के द्वारा जमकर बवाल काटा गया। चिराग समर्थकों ने पारस को काला झंडा ही नहीं दिखाया, नारेबाजी कर गाड़ियों पर लगे झंडे और बैनर को फाड़ डाला। राजनीतिक विशेषज्ञों का मानना है कि पिछले एक महीने से चिराग पासवान ने bihar में पारस के खिलाफ जो मैदान तैयार किया था उसका ही यह नतीजा है कि अब पारस का विरोध शुरू हो गया है। अब पारस को bihar में अपनी जमीनी हकीकत का अंदाजा होने लगा है। अभी तक रामविलास पासवान के छत्रछाया में राजनीति चमका रहे थे। पहली बार उनको रामविलास पासवान के संसदीय क्षेत्र में लोगों ने जमीनी हकीकत से परिचय करवाया है। वहीं पारस ने सोमवार को पत्रकारों के एक सवाल पर कहा कि भतीजा ने मुझे छोड़ा है, हमने नहीं। शायद पारस को इस बात का अंदाजा है कि चिराग पासवान की वजह से ही कार्यकर्ताओं ने उनका विरोध करना शुरू कर दिया है, इसलिए पशुपति पारस भी अब खुलकर बैटिंग कर रहे हैं। पारस को अब bihar में नीतीश के साथ बीजेपी नीतीश और बीजेपी के साथ आशीर्वाद के अलावा दूसरा कोई विकल्प नहीं दिख रहा, इसलिए पारस भी अब खुलकर नीतीश कुमार की तरफदारी करने में लग गए हैं। पारस ने एक घटना का जिक्र करते हुए कहा कि हमने जब नीतीश कुमार को विकास पुरुष कहा तो चिराग ने मुझे बुलाकर बोला कि आपने नीतीश कुमार के लिए इन शब्दों का इस्तेमाल क्यों किया, मैं आपकी पार्टी मैं आपको पार्टी से निकाल दूंगा, आपके खून और मेरे खून का अंतर है। पशुपति के मुताबिक चिराग की मां रीना पासवान समेत कई लोग इस दौरान मौजूद थे। पारस इतने पर ही नहीं रुके, उन्होंने आगे कहा कि पिछले bihar विधानसभा चुनाव में मुझे बुलाकर कहा कि हमें नीतीश कुमार को जेल भेजना है। मैंने विरोध करते हुए कहा कि तुम्हारे पास क्या है कि तुम उन्हें जेल भेज दोगे। पारस लगातार बोल रहे हैं कि पार्टी के सभी सांसद की राय थी कि एनडीए के साथ मिलकर चुनाव लड़ा जाए, लेकिन उसने किसी की नहीं सुनी। bihar को करीब से जानने वाले राजनीतिक विशेषज्ञों का मानना है कि चिराग पासवान के पास अब सिर्फ संघर्ष ही एकमात्र रास्ता बचा है, क्योंकि बीते कुछ सालों में उन्होंने दोस्त से ज़्यादा दुश्मन बनाए हैं। हालांकि उनकी राजनीतिक सोच अलग है, लेकिन रामविलास पासवान वाली संघर्ष का जज्बा उनमें है कि नहीं, यह आने वाले वर्षों में ही पता चल पाएगा। इसमें कोई दो राय नहीं है कि नीतीश कुमार bihar में उनके लिए राह इतना आसान नहीं करने वाले हैं। सबसे अहम बात यह है कि चिराग की लड़ाई किसी और से नहीं बल्कि अपने घर वालों के लोगों से है। चिराग को घर और बाहर दोनों ओर मेहनत करनी होगी। रामविलास पासवान ने कभी भी अपने परिवार और दोनों भाइयों को अपने से अलग करके नहीं देखा, लेकिन चिराग को परिवार के किसी भी सदस्य का सपोर्ट नहीं है, जो उनके लिए सबसे बड़ी परेशानी का कारण बन सकता है। कुल मिलाकर bihar में अगले कुछ दिनों में तक एलजेपी के दो धारों के बीच घमासान सड़क पर देखने को मिलेगा। bihar में पासवान वोटर्स को साधने के लिए चाचा भतीजे में जंग इतना जल्दी खत्म नहीं होने वाला। bihar में चार से पाँच फीसदी वोटर पासवान जाति से आते हैं। तो आपको बता दें कि चिराग पासवान बीते एक महीने से लगातार जन आशीर्वाद यात्रा निकाल रहे हैं, जिसमें उनको समर्थकों का भरपूर समर्थन भी मिल रहा है। वहीं कल पशुपति पारस जब अपने संसदीय क्षेत्र हाजीपुर पहुंचे तो उनका जमकर विरोध भी हुआ। तो इससे कुल मिलाकर यह दिखता है कि चिराग पासवान कहीं ना कहीं जमीनी तौर पर ज़्यादा मजबूत होते हुए दिखाई दे रहे हैं। और भी अपडेट्स देंगे, बने रहिए News4Nation के साथ। धन्यवाद।